Hi friends, I welcome you all on behalf of Abhipsa team and आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं how to learn English. English कैसे सीखे। English एक ग्लोबल लैंग्वेज है जो कि विश्व में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। विश्व में कई सारी भाषाएं हैं, कई सारे लैंग्वेजेस हैं, कई सारी बोलियां हैं, बट क्या आप जानते हैं कि इन भाषाओं को सीखने के ओनली फोर स्टेप्स है और आज मैं उन्हीं फोर स्टेप्स के बारे में बातचीत करने वाला हूँ। इन लैंग्वेज में यदि हम कंपैरिजन करें तो English भाषा इन लैंग्वेज की अपेक्षा काफ़ी आसान भाषा है। English से भी जो कठिन भाषा है वो है हिंदी है, छत्तीसगढ़ी है और कई तरह की भाषाएं हैं जो कि English से ज़्यादा कठिन है, बट इसके बावजूद भी हम उस कठिन भाषा को आसानी से बोल सकते हैं। तो ऐसी क्या बात है जिसकी वजह से हम English नहीं सीख पाते? तो फर्स्ट जो चीज़ है वो ये है इन्वायरमेंट का ना होना। इन्वायरमेंट की कमी की वजह से ही हम जो है English भाषा नहीं सीख सकते एंड English को सीखने के लिए इन्वायरमेंट होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ है जो कि मैं बताने वाला हूं और वो है ओनली फोर स्टेप्स जिसमें आप इन्वायरमेंट भी तैयार कर सकते हैं और English भाषा काफ़ी आसानी से सीख सकते हैं। चाहे आप लाइब्रेरी जाएं, चाहे इंस्टीट्यूट जाएं, तो यहाँ पे इस देश में कई सारी लाइब्रेरीज़ है, इंस्टीट्यूट्स है ताकि आपको English सिखाया जाए। बट मैं आज आपको उन फोर स्टेप्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप English आसानी से सीख सकते हैं। सो फर्स्ट जो स्टेप है वो स्टेप है जिसे हम कहते हैं, वो जो टेक्निक है वो है L S R W. L S R W ये एक ऐसा स्टेप है जिसके थ्रू आप दुनिया की किसी भी भाषा को आसानी से सीख सकते हैं। L stands for listening, S stands for speaking, R stands for reading, W stands for writing. ये फोर ही स्टेप्स है और इन्हीं फोर स्टेप्स के सहारे आप कोई भी भाषा आसानी से सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिसनिंग की, एल। सो लिसनिंग, लिसनिंग क्यों इंपॉर्टेंट है? Listening is the first step of learning any kind of language. किसी भी भाषा को सीखने के लिए लिसनिंग जो है वो फर्स्ट स्टेप है। क्यों? क्योंकि जब तक हम किसी चीज़ को एब्जॉर्ब नहीं करेंगे हम उस चीज़ को कैसे हम एक्सप्रेस कर पाएंगे। सो लिसनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब हम बार-बार कई चीज़ों को लिसनिंग करते हैं, सुनते जाते हैं, तब हम उस वर्ड को, उस भाषा के शब्दों को हम कैच करना स्टार्ट करते हैं। सो, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप English को सुनिए, चाहे आप मोरल स्टोरीज सुनिए, सॉन्ग सुनिए, मूवीज़ वगैरह देखिए, सुनिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा हो सके न्यूज़ वगैरह सुनिए। तो नॉलेजेबल जो भी चीज़ें हैं आप सुनते जाइए। ऐसा करते से, ऐसा करने से आपकी जो कान की जो आदत है वो बनेगी, आपके जो कान की जो कैचिंग पावर है वो बढ़ेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को सुनना स्टार्ट कर देंगे। दूसरा जो स्टेप है वो है स्पीकिंग का। स्पीकिंग मीन्स बोलना। अब अक्सर आप देखते होंगे कि कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं, कई ऐसे टीचर्स हैं जो, जो वर्ड्स है, जो भी पैसेज है, उन पैसेज को पढ़ना एंड अनुवाद करना वो तो सीख जाते हैं, यानी कि जो भी चीज़ें हैं वो अच्छ-, आसानी से समझ जाते हैं। कोई भी चीज़ें उनको कही जाती है तो वो समझ जाते हैं।
या अक्सर आप देखे होंगे कि यदि एग्ज़ाम में कई जो टॉपिक्स आते हैं तो उस टॉपिक्स के बारे में कुछ लिखना होता है तो आप कई पेज ऐसे ही भर देते हैं। क्यों भर देते हैं? क्योंकि आपके पास नॉलेज तो है, आप अच्छे से लिख सकते हैं, जो भी चीज़ें कर सकते हैं, बट जब बात आती है बोलने की तो आप बोल नहीं पाते। क्यों नहीं बोल पाते? क्योंकि आपको बोलने की आदत नहीं है। आपकी जीभ को आदत लगी है अपनी मदर टंग लैंग्वेज को बोलने की, आपको आदत नहीं बनी है कि आप इंग्लिश बोले। सो इसी वजह से हम जब बोलते हैं तो बोलने के लिए लेक ऑफ प्रैक्टिस की वजह से हम बोल नहीं पाते। सो इसीलिए हमें अपनी जीभ को क्या करनी है, हमारे हमें अपनी जीभ को प्रैक्टिस देनी है, अभ्यास अभ्यस्त करनी है। सो अभ्यस्त करने के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वर्ड्स को बोलते जाएंगे, बोलते जाएंगे, सेंटेंस को बोलते जाएंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे, तब हम जो है इंग्लिश आसानी से बोल सकते हैं। आपने ये गौर किया होगा कि कोई भी जब नया गाना आता है तब आप एक ही बार में किसी भी गाने को अच्छे से नहीं गा सकते। गाना सीखने के लिए आप बार-बार प्रैक्टिस करते हैं, बार-बार प्रैक्टिस करते हैं, अकेले में प्रैक्टिस करते हैं, चलते-चलते प्रैक्टिस करते हैं, ड्राइविंग करते-करते प्रैक्टिस करते हैं, तब जाके आप किसी गाने को आसानी से गा सकते हैं और अच्छे से गा सकते हैं। वैसे ही हमें क्या करना है कि यदि हम इंग्लिश सीख रहे हैं तो बार-बार उन वर्ड्स को, बार-बार उन सेंटेंसेस को, फ्रेजेस को बार-बार प्रैक्टिस करिए, बार-बार बोलते जाइए। सो इसीलिए आप पाएंगे कि आपकी जो जीभ है उसको आदत लग जाएगी, आप इंग्लिश बोलना स्टार्ट कर देंगे। थर्ड स्टेप जो है वो है रीडिंग का। रीडिंग क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जब तक आप रीडिंग नहीं करेंगे तब तक आपकी Word power, आपको पढ़ने की जो आपकी जो पढ़ने की जो स्किल है वो डेवलप नहीं होगी। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मोरल स्टोरीज़ है, न्यूज़पेपर है, बुक्स है, या जो भी आप तैयारी कर रहे हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, या यदि आप टीचर हैं, यदि आप स्कूल में हैं, किसी भी फील्ड में है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग करने की ज़रूरत है। और रीडिंग करते समय आपके पास एक डिक्शनरी होनी चाहिए। डिक्शनरी आज के डेट में आप जो है मोबाइल से भी डाउनलोड कर सकते हैं और डिक्शनरी के थ्रू आप जो है जो भी चीज़ें हैं उन वर्ड्स की जो मीनिंग है उसको आप जान सकते हैं, प्रोनाउंसिएशन को जान सकते हैं। सो वहाँ पे आपके पास एक डिक्शनरी होनी चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रीड कर सकें एंड उन चीज़ों को समझ सकें और आपकी जो नॉलेज है ऐसे में बढ़ेगी। सो इसीलिए ये है, ये जो है रीडिंग जो है ये थर्ड स्टेप है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करिए कि आप सिंपल चीज़ों को रीडिंग करिए, जैसे मोरल स्टोरीज़ है या बुक्स वगैरह है, नॉवेल्स है, ठीक है। तो ये है थर्ड स्टेप। फोर्थ स्टेप है वो है राइटिंग। कहते हैं ना कि writing makes a man perfect. लिखी हुई जो चीज़ें होती है वो ज़्यादा देर तक हमारे माइंड में स्थिर रहती है। सो इसीलिए हम जो भी चीज़ें सीखते हैं उन चीज़ों को हमें राइटिंग करनी चाहिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम राइट करेंगे तब ये जो चीज़ें हमारे माइंड में रहेगी। तो ये फोर स्टेप्स हमें अपनानी है। अब राइटिंग की बात आती है तो राइटिंग के लिए क्या चीज़ें करनी है। राइटिंग के लिए हमें कोई ना कोई एक कोई ना कोई हमें क्या लेना है, एक टाइटल लेना है, एक टॉपिक लेना है। कोई भी टॉपिक लेते हैं, जैसे हम बात करें दिवाली की, तो हमने जैसे दिवाली एक टॉपिक लिया। अब दिवाली क्यों मनाई जाती है, कब मनाई जाती है, कैसे मनाई जाती है, कौन-कौन मनाते हैं। सो इस तरह के कब, क्यों, कैसे, क्या, किस तरह, इस तरह के सवाल हमारे मन में होने चाहिए उस टॉपिक के बारे में, ताकि हम उस टॉपिक के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा राइट कर सके, राइटिंग कर सके। राइटिंग करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हम लिसनिंग करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हम बोलेंगे, स्पीकिंग करेंगे, तब हमारे बोलने की जो आदत है वो भी बढ़ेगी। यानी इन चारों चीज़ों की जो स्किल्स है, ये जो चारों स्किल है, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, ये सारे स्किल्स हमारे अंदर डेवलप होगी और हम किसी भी भाषा में अपनी पकड़ बना सकते हैं। तो ये तो रही चार स्टेप्स, फोर स्टेप्स किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए। सो, इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप जाइए अभी गूगल प्ले स्टोर पे और अभी डाउनलोड कीजिए Abhipsa ऐप। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय।